Hello student, you are most welcome in this class in which I am going to teach you spring class 4, that is कक्षा चार की अंग्रेजी की बुक जिसका चैप्टर है फोर, जिसका नाम है here and there. Here and there का मतलब here means यहाँ, there means वहाँ, यानी इधर उधर। आप इसको कॉमन सेंस में इधर और उधर भी कह सकते हैं। तो ये चैप्टर का नाम है, इसके बारे में आज हमें पढ़ने वाले हैं। देखते हैं इसमें क्या है। यहाँ देखिएगा एक चित्र छपा हुआ है, दो लड़कियां हैं और बहुत सी चीज़ें हैं, सब इधर उधर पड़ी हुई हैं। ठीक, तो इसी के बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं और यहाँ से हम ये सीखेंगे कि हमें कैसे चीज़ों को मैनेज करना चाहिए, चीज़ों को कहाँ कौन सी चीज़ हमें रखनी चाहिए। Neeta is a careless girl. देखो केयर माने होता है कि आप किसी चीज़ को सावधानी पूर्वक बरतें, यानी उसके साथ सावधानी बरतें। और केयरलेस अगर आप एल ई डबल एस लगा दी यानी हो जाएगी आप उसके साथ सावधानी नहीं बरत रहे, यानी लापरवाही कर रहे हैं। Neeta is a careless girl, इसका मतलब ये हो जाएगा नीता एक लापरवाह लड़की है। She does not keep, keep means होता रखना, हर थिंग्स मीन्स अपनी चीज़ें, एट their proper place मतलब उनको उचित उचित स्थान पर। She does not keep her things at their proper places, वह चीज़ों को उचित स्थान पर नहीं रखती। जैसे जूते रखने की जगह है तो जूते वहाँ रखो, किताबें रखने की जगह वहाँ किताबें रखो, कपड़े रखने की जगह वहाँ कपड़े रखो, लेकिन वो ऐसा नहीं करती है। हर मदर is worried, देखो वरी मीन्स होता चिंतित होना, अबाउट हर केयरलेसनेस। देखो वहाँ केयर, केयरलेस और यहाँ लिखा हुआ केयरलेसनेस, तो वहाँ तो लापरवाह हमने कहा है, तो यहाँ लिखा हुआ her mother is worried about her carelessness, उसकी माँ उसके बारे में, उसकी लापरवाही के बारे में बहुत चिंतित रहती है, यानी इस उसकी माँ इस चीज़ को लेकर बहुत चिंतित रहती है, हमारी लड़की बहुत लापरवाह है, यानी हर चीज़ के साथ लापरवाही करती है। तो केयरलेसनेस को आप लापरवाही कह सकते हैं। वन डे मीन्स एक दिन, नीताज फ्रेंड, नीताज, ये देखो एस लगा हुआ है, इसका मतलब होता है का की के, इसको एपोस्ट्रोफी एस कहते हैं। सेंस में आप का कह सकते हैं, की कह सकते हैं, के कह सकते हैं। तो नीताज फ्रेंड माला, एक दिन नीता की दोस्त Mala come to her house, उसके घर आती है। कम्स लिखा हुआ तो हम कहेंगे आती है, प्रेजेंट इंडेफिनिट में है। एक दिन उसकी दोस्त माला उसके घर आती है। अब देखिए उसके घर आने के बाद क्या होता है। नीता क्या कहती है, how are you Mala, Mala आप कैसी हैं। देखो हमने एक मैजिक वर्ड वाला सब वो चैप्टर पढ़ाया था, उसमें ही हमने आपको सिखाया था। तो नीता कहती है how are you Mala, Mala आप कैसी हैं। तो फिर माला क्या कहती है, I am fine, मैं ठीक हूँ। तो उसके बाद आपको क्या बोलना है, thank you. देखो उसने कहा है thank you. अब what about you, अच्छा आपके बारे में, यानी आपके हाल क्या है। जब आपसे कोई हाल चाल पूछेगा तो आप भी तो उसका पूछेंगे। तो नीता कहती है I am also fine, मैं भी ठीक हूँ।
तो नीता क्या कहती है, I am also fine, मैं भी ठीक हूँ। तो एक दूसरे को उन्होंने हाल चाल पूछे। अब देखिएगा माला क्या कहती है, आई केम here, मैं यहाँ आई हूँ। देखो यहाँ पर लिख-, यहाँ लिखा था कम, कम होती है फर्स्ट फॉर्म और केम होती है सेकेंड फॉर्म। मैं यहाँ आई हूँ, I came here to take my story book back. Back माने होता वापस, मैं यहाँ अपनी कहानी की किताब वापस लेने आई हूँ। टू टेक लेने, माई स्टोरी बुक अपनी कहानी की किताब, बैक माने वापस, जो हमने आपको कहानी किताब दी थी उसे मैं वापस लेने आई हूँ। Which I had given you last week, जो हमने आपको पिछले सप्ताह दी थी। विच जो आई हैड गिवन यू, जो हमने आपको दी थी, दी थी कहेंगे क्योंकि यहाँ पर हैड लगा हुआ है। You means तुमको, लास्ट वीक मतलब पिछले सप्ताह, जो हमने अपनी स्टोरी की बुक आपको पिछले सप्ताह दी थी उसे मैं लेने आई हूँ। आफ्टर सर्चिंग एवरीवेयर, अब क्या होता है हर जगह नीता जो है उस किताब को ढूंढती है। आफ्टर सर्चिंग एवरीवेयर, हर जगह उस किताब को वह ढूंढ लेती है लेकिन उसको मिलती नहीं है। अब नीता क्या कहती है, I do not remember, मुझे याद नहीं आ रहा है। रिमेम्बर मीन्स होता है याद रखना। I do not remember, मुझे याद नहीं आ रहा है। Where I have kept it, कि मैंने उस किताब को कहाँ रख दिया है, ये ध्यान ही नहीं आ रहा है। प्रोबेबली मीन्स होता शायद। It was here on the table, शायद देखो ये मेज पर हो। Probably it was here on the table, शायद ये मेज पर हो। नो नो नो, फिर कहती है नो नो नो, यहाँ भी नहीं होगी। I think it was there in the cupboard, मैं सोचती हूँ, I think मैं सोचती हूँ, it was there in the cupboard, ये अलमीरा में होगी, जो अलमारी होती है शायद वो अलमारी में हो। फिर क्या कहती है Mala, you should keep the things at their proper place. Mala उसको ये सलाह देती है, एडवाइस करती है, you should तुम्हें चाहिए, कीप the things वस्तुओं को रखना, एट देयर प्रॉपर प्लेस उनकी सही जगह पर, आपको चीज़ों को उनकी उचित जगह पर रखना चाहिए, ये उसको सलाह देती है। अगर आपने वो सही सही जगह चीज़ों को रखा होता तो हमारी किताब खोती नहीं। शुड आई हेल्प यू, क्या मैं आपकी मदद करूं? शुड आई हेल्प यू, क्या मैं आपकी मदद करूं? नीता कहती है यस, ठीक है, आप ही ढूंढवा दीजिएगा, यस प्लीज। अब देखिएगा, Mala and Nita begin to keep the things at their proper place. Begin माने होता प्रारंभ यानी शुरू हो जाना, कीप द थिंग्स चीज़ों को रखना, एट देयर प्रॉपर प्लेस मतलब उनके सही उचित जगह पर रखना। एट देयर प्रॉपर यानी किताबें रखने की जगह कहाँ वहाँ किताबें रखी उन्होंने, कपड़े रखने की जगह कहाँ वहाँ उन्होंने कपड़े रखे हैं, जूते रखने की जगह कहाँ वहाँ उन्होंने जूते रखे, बैग रखने की जगह कहाँ वहाँ बैग रखा। तो ये काम दोनों करना शुरू हो गई। While they are arranging the things, while मतलब जब, दे आर अरेंजिंग जब वह चीज़ों को व्यवस्थित कर रही थी या कर रही हैं, यानी वे चीज़ों को व्यवस्थित कर रही थी। Mala finds her story book, in the cupboard. तभी माला को अलमीरा में उसकी कहानी की किताब मिल गई। फाइंड्स मतलब मिल जाना, ढूंढ लेना। मीन वाइल मीन्स होती है उसी दौरान, यानी उसी बीच जब ये चीज़ों को व्यवस्थित ढंग से रख रही थी। नीतास मदर, देखो नीता की माँ, देखो यहाँ भी एपोस्ट्रोफी एस आ गया तो यहाँ भी हम कहेंगे नीतास मदर, नीता की माँ, इंटर्स द रूम, कमरे में प्रवेश करती है। जब वे दोनों लड़कियाँ चीज़ों को व्यवस्थित ढंग से रख रही थीं तभी नीता की माँ कमरे में आती है। आगे अब देखिएगा ये नीता की माँ कमरे में आ गई, उनको समझा रही है। अब देखो चीज़ों सही तरीके से ढंग से रख दिया उन्होंने। ये शू रैक है, देखो इसमें जूते रखे हुए हैं, ये देखो कपड़े की जगह कपड़े रखे हुए हैं, ठीक है। अब देखो वह समझाती है इनको। नीता, माँ सी माई रूम, माँ देखो मेरा कमरा, सी माई रूम, माँ मेरा कमरा देखो। तो उसकी माँ क्या कहती है, ओ गुड, अरे where is your blue bag, तुम्हारा नीला वाला बैग कहाँ है, where is your blue bag, तुम्हारा नीला वाला बैग कहाँ है। तो उसकी वो नीता क्या कहती है, it is here on the table, देखो ये मेज पर रखा हुआ है, ये मेज पर है, ये यहाँ मेज पर है। फिर उसकी माँ क्या कहती है, where is your blue frock, आपकी नीली वाली फ्रॉक कहाँ या नीली फ्रॉक कहाँ है। फिर नीता क्या जवाब देती है, it is there in the cupboard, ये वहाँ अलमीरा में है, it is there in the cupboard. और यहाँ कहा था it is here in the, तो हियर ये इसलिए कह रही है कि मेज उसके पास में है और अलमीरा थोड़ी उससे दूर होगी, तो पास की चीज़ के लिए हम हियर कह देंगे और दूर की चीज़ के लिए देयर कह देंगे। फिर उसकी माँ क्या कहती है, where are your black shoes, तुम्हारे काले जूते कहाँ हैं, where are your black shoes, तुम्हारे काले जूते कहाँ हैं। तो फिर नीता क्या कहती है, they are here in the shoe rack, ये यहाँ शू रैक में है। तो शू रैक उसके करीब में होगी तो उसने कह दिया हेयर, ये यहाँ शू रैक में। शू रैक मतलब एक ऐसी जगह जहाँ अपने जूते चप्पल रख सकते हैं, तो उसे शू रैक कहते हैं। फिर उसकी माँ क्या कहती है, वेरी गुड, बहुत अच्छी नीता, बहुत अच्छी बात है, you should keep small things here on the table and big things there on the cupboard. तो वो क्या कहती है, आपको छोटी छोटी चीज़ों को तो यहाँ मेज पर रखना चाहिए और जो आपकी बड़ी बड़ी चीज़ें हैं वो वहाँ अलमीरा में रखनी चाहिए। You should keep small things, छोटी छोटी चीज़ें हेयर ऑन द टेबल, वो तो मेज पर रख दिया करो, एंड बिग थिंग्स और बड़ी बड़ी चीज़ों को देयर इन द कबर्ड, वो अलमीरा में रख दिया करो। तो ये देखो उसको शिक्षा मिल गई यहाँ से कि हम अपनी चीज़ों को कैसे, कौन सी चीज़ों को कहाँ कहाँ रखें जिससे उन्हें ढूँढने में आसानी रहे और कोई चीज़ हमारी गुम ना हो, जरूरत पड़ने पर हम तुरंत उस चीज़ को ढूंढ पाएँ। तो इसलिए हमें चीज़ों को रखना चाहिए व्यवस्थित। तो ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब इसकी हम कराते हैं आपको इसी में Exercise. ये इसके मीनिंग है। केयरलेस का मतलब लापरवाह, प्रॉपर सही जगह, बरीड चिंतित होना, प्रोबेबली मीन्स होता संभवतः या शायद, हमने पार्ट में पढ़ाया, अरेंज मीन्स होता चीज़ों को व्यवस्थित ढंग से रखना, और बरी मीन्स होता चिंता, बरीड मीन्स चिंतित, और वे फर्स्ट फॉर्म है बरी। देखते हैं इसकी Exercise.
ये आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, ये क्वेश्चन और आंसर है। What kind of a girl Neeta was, Neeta किस प्रकार की लड़की थी? तो आप क्या इसका आंसर कैसे लिखेंगे? तो यहाँ से लिखेंगे Neeta was a careless girl, केवल इतना इसका आंसर लिख देंगे, Neeta was a careless girl. Second, how did Neeta keep her things in the beginning, शुरू शुरू में नीता अपनी किताबें मतलब चीज़ों को कैसे रखती थी? तो इसमें आप यहाँ से शुरू करेंगे, नीता, देखो यहाँ डिड लगा हुआ है तो आप डिड तो हटा देंगे, यहाँ इसकी सेकेंड फॉर्म लिख देंगे, Neeta kept her things in the beginning here and there, मतलब यहाँ वहाँ जहाँ कहीं भी डाल देती थी। आप ये जवाब इसका लिख सकते हैं, या ये लिख सकते हैं not in a proper place, सही जगह पर नहीं रखती थी। तो आप सही जवाब इसका ये लिखेंगे, Neeta kept her things in the beginning here and there. Third question है, what was Neeta searching for, Neeta क्या ढूंढ रही थी? What was Neeta searching for, तो आप इसमें लिखेंगे नीता वाज सर्चिंग फॉर या Neeta was searching a story book, Neeta was searching a story book. और डी है, where did Mala find her book, Mala को उसकी किताब कहाँ मिली? तो इसमें देखिएगा यहाँ डिड लगा हुआ है तो आप डिड हटा देंगे, यहाँ लिख देंगे फाइंड की जगह found, second form, Mala found her book in the almirah, लिख देंगे इसका जवाब, Mala find her book in the almirah. Why it is necessary to keep our things at their proper place, हमें अपनी चीज़ों को सही जगह पर क्यों रखना चाहिए, आखिर ऐसी ज़रूरत क्या है कि हम चीज़ों को सही जगह पर रखें। तो इसका जवाब कहाँ से लिखेंगे, जैसे व्हाई लगा हुआ तो आप पूरा ये छोड़ करके इट इज नेसेसरी, पहले इट लिखेंगे फिर इज लिखेंगे और पूरा यही लिखना है। उसके बाद व्हाई को यहाँ से हटा दिया, यहाँ लिख देंगे because. तो कैसे लिखेंगे इसका जवाब, it is necessary to keep our things at their proper place because, because it is easy to search them, उन्हें ढूंढना आसान हो, because it is easy to search them. तो ये क्वेश्चन और आंसर हो गए जिन्हें आप लिख सकते हैं। और इसका अगला है वर्ड पावर। यहाँ पर ये लिखा गया है, ये the words in the toffee describe, ये टॉफी को शब्द लिखे हुए हैं और ये किन से संबंधित थे, यानी केयरलेस किसके लिए आया था, नीता के लिए, तो आप यहाँ लिख देंगे नीता। ब्लू किसके लिए आया था, उसके बैग भी ब्लू था, उसकी फ्रॉक भी ब्लू था, तो आप बैग लिख दें चाहे फ्रॉक लिख दें। ब्लैक क्या थे, उसके शूज ब्लैक थे। और बरीड कौन थी, उसकी माँ बहुत चिंतित थी, तो यहाँ लिख देंगे मदर। ठीक है, अगला है लैंग्वेज प्रैक्टिस का क्वेश्चन।
Underline the describe word. Describing word मतलब होता है जो शब्द किसी की विशेषता बताए, यानी adjective in the following sentence. जैसे विशेषता किसकी बताई जाती है, एडजेक्टिव बताते हैं सब्जेक्ट की विशेषता, और एडवर्ब बताया करते हैं क्रिया की विशेषता। तो जो काम करने वाला व्यक्ति होता है उसकी जो विशेषता बताएं वो होते हैं एडजेक्टिव। जैसे माई रेड फ्रॉक, तो फ्रॉक कैसी है, रेड, तो आप इसको अंडरलाइन कर देंगे। योर येलो बॉक्स, बॉक्स कैसा है, येलो, तो येलो पर अंडरलाइन कर देंगे। यही हमारे डिस्क्राइबिंग वर्ड कहे जाएंगे। ए फैट मैन, आदमी कैसा है, मोटा। ए थिन मैन, आदमी कैसा है, पतला। माई ब्लैक गॉट, मेरी बकरी, बकरी कैसी है, काली। योर व्हाइट बॉक्स, ऑक्स, आपका ऑक्स यानी बैल कैसा है, व्हाइट। तो ये जो शब्द थे ये बैल ऑक्स की विशेषता बता रहे हैं, ये गॉट बकरी की बता रहे हैं, ये आदमी की बता रहे हैं, ये आदमी कैसा है, बॉक्स कैसा है, फ्रॉक कैसी है, उनकी विशेषता बता रहे हैं। तो ये डिस्क्राइबिंग वर्ड बोले जाते हैं। और लास्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, इसमें आपको हियर और देयर भरना है। Can you go there, क्या आप वहाँ जाते हो। Can you come here, क्या आप यहाँ आते हो। I wish he would be there with me, मतलब I wish मेरी इच्छा है वह मेरे साथ वहाँ हो। I would like to be here with you, यहाँ आपके साथ रहना मुझे अच्छा लगता है। तो here and there इसमें भरना था। तो हमने इस क्लास में आपकी कंप्लीटली इसको पढ़ाने की कोशिश की और इसकी Exercise भी करवा दी। आशा करता हूँ आपने समझ पाया होगा। इस क्लास में इतना ही। दैट्स ऑल। जय हिंद, जय भारत।